जी हाँ, Central Govt की नई Pharmacist की परमानेंट वैकेंसी का नया Notification, क्या कुछ अपडेट है, बात करेंगे इस वीडियो में। Hello everyone, welcome to my channel Amar Sayar Academy. This is Himanshu. आप उस चैनल पे हैं जहां आपको pharma regarding news update, vacancy update, video lecture, study regarding video सब कुछ मिलता है आपको हमारे चैनल Amar Sayar Academy। और अब से आप हमारी मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं जहां Pharmacist Exam की preparation, test series, study material सब कुछ अवेलेबल होने वाला है। जी हां मित्रों, Central Govt की तरफ से नया Notification आ चुका है परमानेंट Pharmacist की वैकेंसी को लेकर, जिसमें कि ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट भी एलिजिबल हैं और साथ ही सबसे बढ़िया बात कि सर फ्रेशर भी अप्लाई कर सकते हैं। कहां से Notification है इस वीडियो लेक्चर में बात करेंगे, शुरू हो जाएगी। जैसे जैसे आप देख पा रहे हैं फर्स्ट Notification जो है हम बात करेंगे Government of India Department of Atomic Energy, Indira Gandhi Centre for Atomic Research, यहां पे ये वैकेंसी रहने वाली है। आप सभी यहां पे देख पा रहे हैं, आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट में अपॉर्चुनिटी पे जाना है और यहां पे जैसे आप क्लिक करेगा इसका ऑफिशियल Notification जो है पीडीएफ वो उसको हम जो है समझने की कोशिश करेंगे। ठीक है जी, यहां पे आप देख पा रहे हैं सर ये Notification है जो कि आज से ही इसके एप्लीकेशन फॉर्म यानी कि कल से इसके एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो स्टार्ट हो चुके हैं। यहां पे आप देख पा रहे हैं advertisement number this this this, जिसको कि देखिए ये जो Department of Atomic Energy Indira Gandhi Centre for Atomic Research जो है कलपक्कम में है। यहां पे इसका शॉर्ट नेम क्या है, IGCAR के नाम से हम इसको जानते हैं। ठीक है, यहां पे कई बार काफी सारी वैकेंसी आती रही, इसके बारे में भी हम बात कर चुके हैं, बट ये वैकेंसी आपकी परमानेंट रहने वाली है, जिसकी एप्लीकेशन फॉर्म जो है 1/6/2024 को स्टार्ट है, यानी कि कल से स्टार्ट हो चुकी है और एक महीना लगभग आपको मिलेगा, यानी कि 30/6/2024 इसकी लास्ट डेट रहने वाली है। मित्रों कंप्लीट वीडियो को सुनिएगा, सारी डिटेलिंग इसमें आपको मिल जाएगी। बात करते हैं online application invited for direct requirement from India citizen, मतलब भारत के नागरिक के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो मांगे गए हैं, जिसमें कि काफी सारी मेडिकल की पोस्टें भी है और यहाँ पे आ, मेडिकल के साथ पैरामेडिकल की पोस्ट है, जिसमें कि आप देख पा रहे हैं nursing, scientific assistant B, pathology, scientific assistant radiography, scientific assistant nuclear medicine technology, और यहाँ पे सी में आप देख पा रहे हैं Pharmacist स्लैश बी की वैकेंसी और टेक्नीशियन बी की वैकेंसी है ना। यहाँ पे ये ईसीजी टेक्नीशियन और कार्डियो सोनोग्राफी की वैकेंसी यहाँ पे रहने वाली है। ठीक है जी, तो हम बात करते हैं सर Pharmacist की वैकेंसी के बारे में डिटेल में। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं लेवल 5 का पे रहने वाला है आपका उनतीस दो दो सौ जो मतलब Central Govt का रहता है वो, और नंबर ऑफ पोस्ट कितनी है 14, यानी कि 14 पोस्ट जो है वो रहने वाली है। ठीक है जी, यहां तक समझ में आ गया। अब बात करते हैं सर ये जो वैकेंसी है इसकी एलिजिबिलिटी क्या है, कौन-कौन एलिजिबल है, क्या एज लिमिट रहने वाली है, कौन-कौन स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं। तो इसके लिए हमें जाना पड़ेगा, इसके नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहां पे हमें समझ में आ जाएगा डिटेल में।
कि सर ये क्या कुछ अपॉर्चुनिटी रहने वाली है। नेक्स्ट टू नेक्स्ट यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, देखिए 14 जैसे कि मैंने आपको बताया, जिसमें कि 8 वैकेंसी आपकी यूआर की, ओबीसी की 5 और एससी की 1 वैकेंसी रहने वाली है। एसेंशियल क्वालिफिकेशन की मैं बात करूं तो 10+2 यानी कि हाई सेकेंडरी लेवल आपका होना चाहिए, 2 साल का डिप्लोमा इन फार्मेसी प्लस 3 महीने की आपकी जो ट्रेनिंग रहती है जो हर कोई स्टूडेंट कंप्लीट करता है, कोई दिक्कत नहीं है। और आप एक रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट होने चाहिए सेंट्रल या स्टेट फार्मेसी काउंसिलिंग से। सर डी फार्म बी फार्म दोनों एलिजिबल है तो जी हाँ, एज पर फार्मासिस्ट की पोस्ट देखते हुए डी फार्म बी फार्म दोनों एलिजिबल है, बट हाँ यहाँ पे मेंशन डिप्लोमा का ही है। जब आप एप्लीकेशन फॉर्म भरेंगे तो आप देख लीजिएगा बी फार्म डी फार्म दोनों मेंशन है तो कोई दिक्कत नहीं है, बट दोनों मेंशन नहीं है तो आप कमेंट करके जरूर बताइएगा, क्योंकि इसके बारे में फर्दर भी हम डिस्कस कर सकते हैं। बट यूजुअली आप देखेंगे तो Central Govt की बी फार्मासिस्ट बी की पोस्ट है तो दोनों ही एलिजिबल होने चाहिए, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। ठीक है जी, बस शर्त क्या है, आप जो है एक रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट होने चाहिए सेंट्रल या स्टेट से। एज लिमिट की मैं बात करूं तो जी हाँ, 18 से लेकर 25 साल जो है इसकी एज लिमिट रहने वाली है, यहां पे आप देख पा रहे हैं, है ना। और आपका जो लेवल प्ले है और आपका जो लेवल पे है 5 लेवल का है ना, जो Central Govt का रहता है फार्मासिस्ट का, वही पे जो है आपको यहाँ पे रहने वाला है। बात करते हैं सर यहाँ पे इसका सिलेक्शन जो है वो कैसे होने वाला है, क्योंकि एग्जामिनेशन होगा क्या होगा, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, जी हाँ भैया इसका एग्जामिनेशन होने वाला है। यहाँ पे देखिए पोस्ट कोड फार्मासिस्ट की क्या है, पी एच एम जीरो वन है ना। जीरो वन के लिए क्या है सर, दो प्रोसेस रहने वाले हैं। पहला आपका प्राइमरी टेस्ट रहेगा और दूसरा आपका जो है एडवांस टेस्ट रहेगा, और उसके बाद में जो है आपका ट्रेड टेस्ट या स्किल टेस्ट जो रहता है वो रहने वाला है। ठीक है, पहला जो प्राइमरी टेस्ट है उसमें क्या है, देखिए मैथमेटिक्स के 20 क्वेश्चन आएंगे, साइंस के 20 क्वेश्चन आएंगे और जनरल अवेयरनेस के 10 क्वेश्चन आने वाले हैं। ठीक है, और जो जो स्टूडेंट पहला प्राइमरी टेस्ट जो है वो क्लियर कर पाएंगे, उसके बाद में आपका जो है वो एडवांस टेस्ट होगा। एडवांस टेस्ट में क्या क्या रहने वाला है, तो जी हाँ देखिए 50 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपको यहाँ पे आने वाले हैं, इसमें भी आपका नेगेटिव मार्किंग रहने वाला है। और यहाँ पे अगर आप सेलेक्ट होते हैं उसके बाद में फर्दर जो है वो आप ट्रेड टेस्ट के लिए या स्किल टेस्ट के लिए सेलेक्ट हुए जाएंगे। ये सारा Notification यहाँ पे बता रहा है। ठीक है जी, अब बात करते हैं सर एज लिमिट रिलैक्सेशन है क्या, क्योंकि 25 साल ही है, तो जी हाँ एज लिमिट का भी रिलैक्सेशन यहाँ पे लिखा हुआ है। 25 साल के बाद आप कितना रिलैक्सेशन ले सकते हैं वो सारे के सारे पीडीएफ यहाँ पे अवेलेबल है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ओबीसी कैंडिडेट जो सेंटर का जिनको सर्टिफिकेट बना हुआ है एससी एसटी, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं अप टू कितने साल का आप जो है रिलैक्सेशन मिल जाए। बात आती है सर एप्लीकेशन फी कितनी लगने वाली है, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं पोस्ट कोड अगर हम देखें तो पी एच एम जीरो वन की हम बात करें तो यहाँ पे फार्मासिस्ट की हंड्रेड रुपीज जो है वो लिखी हुई है, जैसा कि हम देख पा रहे हैं। उसके अलावा भी कोई कैटेगरी है तो आप जरूर मेंशन करिएगा, बट यहाँ पे पी एच एम के हिसाब से देखें तो ओनली फॉर हंड्रेड रुपीज जो है वो आपका यहाँ पे रखने वाला है।
उसके बाद में जनरल कंडीशन लिखी हुई है भैया, क्या इंपॉर्टेंट है, क्या इंटरव्यू होगा, कैसे एप्लीकेशन फॉर्म भरना है, आपको फोटो को साइज जो है वो कितनी रखनी है, आ, कैसे आपका रिजर्वेशन का बेनिफिशियल आपको मिलने वाला है, फिर चेन्नई और लगभग लगभग 25 शहरों में जो है ये एग्जामिनेशन होने वाला है ना। ऑनलाइन सीबीटी एग्जामिनेशन जो है वो आपका रहेगा। ठीक है जी, कैसे कुछ अप्लाई करना है तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये लिंक जो है आप यहाँ पे क्लिक करिएगा, सीधा सीधा Notification जो है वो खुल जाएगा। उसके बाद में आपको फोटो को साइज कितना लेना है, वो क्या कुछ लेना है, वो सब कुछ यहाँ पे मेंशन है भैया, कंप्लीट यहाँ पे देख लीजिएगा। आती है कैसे अप्लाई करना है तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये लिंक जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करिएगा, एडवर्टीजमेंट हिंदी इंग्लिश दोनों में आप पढ़ सकते हैं। उसके बाद में आपको सबसे पहले लॉगिन करना पड़ेगा, वन टाइम पासवर्ड से आपको यहाँ पे लॉगिन करना पड़ेगा। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि कल से एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट है, जिसकी लास्ट डेट तीस छः दो हज़ार चौबीस रहने वाली है। अब बात आती है सर ये एग्जामिनेशन Central Govt की फार्मासिस्ट की तैयारी जो है वो कैसे करनी है, तो आप सभी जानते हैं हमारी मोबाइल एप्लीकेशन जिसका नाम Amar Sayar Academy है, गूगल प्ले स्टोर से आप डाउनलोड कर सकते हैं, जहां पे सभी Pharmacist Exam के लिए one of the best study material जो है वो अवेलेबल है, जिसमें कि आपको study material, पुराने पेपर, BOOK वगैरह सब कुछ मिल जानी है, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में है। अगर जो स्टूडेंट इंटरेस्टेड है ऐसी Central Govt की परमानेंट वैकेंसी की तैयारी कर रहे हैं तो डेफिनेटली आपको वो हेल्पफुल होने वाला है, डेफिनेटली आपको वो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा, क्योंकि हमने जो एग्जामिनेशन बनाया है वो शेड्यूल वो as per government pharmacist syllabus को देखते हुए बनाया है। उसमें आपको सिलेबस भी मिल जाएंगे और सिलेबस वाइज जो है वो आपको इस study material को कंपेयर कर सकते हैं और अपनी पढ़ाई को बहुत ही बढ़िया तरीके से कर सकते हैं, क्योंकि हम सभी जानते हैं जैसे इसकी लास्ट डेट जाएगी जल्दी से जल्दी इसके एग्जाम जो है वो होंगे। तो अभी से लग जाइए, क्योंकि अभी एक महीना फॉर्म एप्लीकेशन फॉर्म चलेंगे, फिर लगभग एक महीने बाद एग्जामिनेशन, दो महीने बाद जब भी होगा आपको Notification मैं जरूर दूंगा। ठीक है जी मित्रों, जैसा कि आप सभी जानते हैं जैसे ही मित्रों कोई भी नई वैकेंसी का तुरंत ही Notification आता है, Central Govt की परमानेंट वैकेंसी अच्छे से समझते हुए हम आगे बढ़ते हैं। Amar Sayar Academy एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो हिंदुस्तान में सभी फार्मासिस्ट के लिए काम करता है। मित्रों आप सभी जानते हैं हमारा एक ही एम है, हर वो फार्मासिस्ट जो स्टूडेंट तैयारी कर रहा है, चाहे वो डी फार्मा हो, बी फार्मा हो, उसको सही और सटीक जानकारी के साथ हर समय अपडेट रहें, अपडेटेड रहें और अपने तैयारी को कैसे कुछ करना है, कैसे पढ़ना है, कैसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन रहे हैं, इसके बारे में चर्चा करते रहे हैं। तो जी हाँ मित्रों, अगर आपको हमारा काम बहुत ही सही लग रहा है तो एक लाइक शेयर सब्सक्रिप्शन तो बनता है, क्योंकि आप सभी जानते हैं आपका एक लाइक शेयर सब्सक्रिप्शन हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और इसी एनर्जी के साथ आप लोगों के पास जो भी इंफॉर्मेशन हम पहुंचाते हैं ये हमेशा कायम। और मित्रों जो भी स्टूडेंट Pharmacist Exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं, एक बार फिर से लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में है, आप हमारा study material ज्वाइन कर सकते हैं जो आपको सभी Central Govt की Pharmacist Vacancy, गवर्नमेंट की Pharmacist Examination में काम आने वाला है, जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में है। इंटरेस्टेड है तो ज्वाइन कर सकते हैं। Keep watching, stay tuned.